बोलो श्री Prannath प्यारे की जय। परिक्रमा ग्रंथ। श्री किताब इलाही दुल्हन अर्श अजीम की। ये प्रकरण है सबसे पहला परिक्रमा ग्रंथ का पहला प्रकरण और इसका शीर्षक है इश्क का प्रकरण। अब कहूँ रे इश्क की बात, इस्क सब्दातित साख्यात, जो कदी आवे मिने शब्द तो चौदे तबक करे रद, तो चौदे तबक करे रद। अब कहूँ रे इश्क की बात। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। अक्षरातीत धाम धनी श्री राज जी परिक्रमा ग्रंथ के इस प्रकरण में इश्क अथवा प्रेम के विषय में बता रहे हैं। प्रेम का वर्णन नहीं किया जा रहा है, सिर्फ प्रेम के विषय में बता रहे हैं। दोनों में फर्क होता है। प्रेम के विषय में बताना कि प्रेम के आने पर अवस्था ऐसी हो जाती है और प्रेम का वर्णन करना, दोनों में फर्क है। प्रेम का वर्णन नहीं किया जा सकता, इश्क का वर्णन नहीं हो सकता है। अब कुछ सुंदर साथ को लग रहा होगा कि इश्क और प्रेम में फर्क है, अंतर है, दोनों को एक जैसा क्यों बता रहे हैं या दोनों का अर्थ एक ही क्यों बता रहे हैं। वास्तव में इश्क और प्रेम में कोई फर्क नहीं है। फर्क केवल भाषा का है। प्रेम शब्द संस्कृत से आया आया है और इश्क शब्द फारसी में प्रयोग होता है। दोनों का अर्थ एक ही होता है। यहाँ पर एक विचारधारा का कहना है कि परम धाम में इश्क है और परम धाम से बाहर योग माया में या अन्य कहीं वहाँ पर प्रेम हो सकता है। वास्तव में ऐसा नहीं है, सिर्फ भाषा का अंतर है। वाणी की एक सुंदरता है, चाहे आप काव्यगत सौंदर्य की दृष्टि से देखें चाहे किसी और दृष्टि से, कि एक ही अर्थ वाले दो अलग-अलग शब्दों का प्रयोग किया जाता है, कभी-कभी छंदबद्ध करने के लिए या कभी-कभी लोगों को जिस भाषा में समझ में आए वह शब्द उस भाषा में समझाने के लिए।
जैसे वाणी का कथन है, प्रेम ब्रह्म दो एक है, तो वहाँ पर ब्रह्म को प्रेम कहा है। अब उसी भाव की दूसरी चौपाई है, ब्रह्म इश्क एक समान। तो कहीं पर प्रेम ब्रह्म दो एक है कहा है, कहीं पर ब्रह्म इश्क एक संग कहा है। तो इसलिए प्रेम और इश्क में कोई अंतर नहीं है। ये तो शाब्दिक बात हो गई। अब इंद्रावती जी कह रही हैं इस प्रकरण में कि अब कहूँ रे इश्क की बात, लेकिन अगली ही चौपाई कहते हैं इश्क शब्दातीत साक्षात। अब मैं इश्क के विषय में बताने जा रही हूँ, लेकिन वह तो शब्दातीत है। अगर वो शब्दातीत है तो वर्णन कैसे हो रहा है? क्योंकि किसी भी वस्तु का, किसी भी अवस्था का, स्थिति का वर्णन, किसी के स्वरूप का वर्णन तो शब्दों में ही किया जा सकता है। लेकिन इंद्रावती जी कह रहे हैं इश्क शब्दातीत साक्षात, इश्क तो शब्दातीत है। जो कदी आवे मिने शब्द, अगर प्रेम को शब्दों में वर्णन किया जा सके, अगर ऐसी स्थिति हो, कहती हैं तो चौदह तबक करे रद। चौदह लोक का जो ब्रह्मांड है वह तो समाप्त ही हो जाएगा, मिट ही जाएगा, अगर प्रेम का वर्णन शब्दों में हो सका तो। इसका सीधा मतलब यह है कि प्रेम का वर्णन, इश्क का वर्णन इस संसार के शब्दों में हो ही नहीं सकता। प्रेम को कोई अनुभव कर सकता है, इश्क को कोई महसूस कर सकता है, अनुभव कर सकता है, लेकिन व्यक्त अथवा प्रकट कोई नहीं कर सकता, उसका वर्णन कोई नहीं कर सकता। प्रेम को बताने वाली अथवा प्रेम को जाहिर करने वाली ऐसी कोई शब्दावली अब तक नहीं बनी है और न ही भविष्य में बन सकती है, क्योंकि जब ब्रह्म के स्वरूप का यथार्थ वर्णन नहीं हो सकता है, वास्तविक वर्णन नहीं हो सकता है, तो इश्क का अथवा प्रेम का वास्तविक वर्णन कैसे हो सकता है? प्रेम तो अनुभव की वस्तु है, प्रेम को महसूस किया जा सकता है, प्रेम के लक्षणों को अपने अंदर लाया जा सकता है अथवा प्रेमी होने के लक्षण को अपने अंदर लाया जा सकता है, लेकिन व्यक्त नहीं किया जा सकता। किसी ने कहा कि प्रेम जो शब्द है उसको पढ़ने में तो एक सेकंड का समय लगता है, लेकिन उसको घटित करने में अथवा उसको यथार्थ रूप देने में अथवा व्यवहार में लाने में पूरा जीवन बीत जाता है, फिर भी हम अपने अपने प्रेम को साबित नहीं कर पाते। मुख से प्रेम कहना बहुत आसान है, लेकिन प्रेम को अपने व्यवहार में लाना ये बहुत कठिन काम है। हम सब तो मुख से प्रेम कह देते हैं, सेवा पूजा में एक चौपाई आती है कि प्रेम प्रेम सब कोई कहे, पर प्रेम न चिन्हे कोय, आठ प्रहर भीना रहे, प्रेम कहावे सोए। आठों प्रहर प्रेमी अथवा प्रेमास्पद एक दूसरे की याद में, एक दूसरे की स्मृति में खोए रहें तो उसको प्रेम कहा जाता है। सच्चा प्रेम अगर देखें तो उसको कह सकते हैं कि जैसे, जैसा मछली को जल से होता है कि उससे बाहर निकालो तो वो मर जाएगी। उसके लिए अपने सुहाग से अलग होने में उतनी ही तकलीफ होगी। तो उतना ही कष्ट, उतनी ही तकलीफ अगर हमें राज्य से अलग होने में अनुभव हो रहा है या होता है तो हम कह सकते हैं कि हाँ, हम राज्य से प्रेम करते हैं। हम तो सिर्फ चौपाई के माध्यम से अथवा शब्दों के माध्यम से प्रेम का वर्णन करना जानते हैं। हम ये कहते हैं कि प्रेम न बारी उपजे, प्रेम न हाट बिकाए, बिना प्रेम को मानवा बांधे जमपुरी जाए। लेकिन जो प्रेम कहीं बारी में, खेत में उत्पन्न नहीं होता है, कहीं बाजार में नहीं बिकता है, तो फिर वो प्रेम कहाँ से आए? इसका मतलब क्या है कि प्रेम कहीं से खरीद करके नहीं लाया जा सकता है। इस संसार के ही उदाहरण को अगर हम देखें, संसार में भी किसी से प्रेम किया नहीं जाता है, हो जाता है। और अगर कुछ किया जा रहा है जिसके करने में अतिरिक्त प्रयास करना पड़ रहा है, तो वो फिर प्रेम नहीं है, वो एक व्यवहारिकता है, वो एक स्नेह का व्यवहार है, वो प्रेम का व्यवहार नहीं है। क्योंकि प्रेम तो हो जाता है, कोई करता नहीं है, और उसके साथ होता है जिसके साथ हमारा संबंध हो। और वैसे देखा जाए एक आध्यात्मिक दृष्टि से और अपनी दृष्टि को और अधिक राज्य की तरफ लगा करके, अध्यात्म की तरफ लगा करके देखा जाए तो संसार में वास्तव में प्रेम है ही नहीं। संसार में क्या है? स्नेह है। स्नेह से पहले एक नीचे से ऊपर के स्तर की तरफ लेके जाएं तो सबसे पहले तो मोह है। मोह किसको कहते हैं? सुंदर साथ को कई बार एक भ्रांति होती है कि किसी से मोह हो जाता है, एक संसारिक लगाव हो जाता है, तो हम उसे प्रेम का नाम दे देते हैं। सिर्फ सुंदर साथ में नहीं, ये दुनिया की ये रीत है। अगर प्रेम समझना है तो हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे इस चर्चा में तो समझेंगे। सबसे पहले मोह को समझते हैं। मोह में क्या होता है कि एक भौतिक स्वार्थ देखा जाता है। भौतिक स्वार्थ का मतलब कि कोई हमारी संसारिक ज़रूरतों को पूरा कर रहा है। किसी भी तरह की ज़रूरत हो सकती है। संसारिक ज़रूरत का मतलब ये मैं नहीं कह रहा कि सिर्फ धन की ज़रूरत हो सकती है, बहुत प्रकार की आवश्यकता होती है। जैसे सबसे पहले तो कोई अगर धन की ज़रूरत पूरा कर रहा है संसार में, पति और पत्नी आपस में अगर कोई व्यवहार करते हैं, स्नेह का व्यवहार दिखाते हैं, तो वो तभी तक है अधिकांश में, सबकी मैं बात नहीं कर रहा, लेकिन निन्यानबे प्रतिशत से भी ज़्यादा दंपत्ति अथवा पति पत्नी का जो व्यवहार है, उनके टूटने का सबसे बड़ा जो कारण रहता है, सबसे बड़ा जो कारण वो रहता है आर्थिक कारण, कि धन नहीं कमा पा रहा है तो लगाव कम हो गया कि तुम कमा नहीं रहे हो, हमारी सांसारिक ज़रूरतें पूरी नहीं हो रही, मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए, अलग अलग वस्तुएं। सभी सुंदर साथ या जितने भी लोग चर्चा सुनने वाले हैं वो इस चीज़ को समझ सकते हैं कि सांसारिक ज़रूरतें पूरी नहीं हो पाई तो आपस में मनमुटाव शुरू हो गया। इसी तरह से धन के बाद कोई दूसरी ज़रूरत हो सकती है, जैसे मान लीजिए समय देना, अटेंशन देना, कि अगर एक पल के लिए उस उसकी बात को अनसुना कर दिया जाए, एक मिनट के लिए उसकी बात पर ध्यान न दिया जाए, चाहे प्रेमी हो चाहे प्रेमिका हो, तो वहीं से मुंह फुलाना या वहीं से झगड़ा करना शुरू हो जाता है। तो वो क्या है? वो संबंध है मोह का। तीसरा एक और उदाहरण मैं देता हूँ मोह का। मोह और प्रेम में अगर अंतर समझना है तो मोह नाम है बंधन का, प्रेम नाम है मुक्ति का। हम क्या चाहते हैं इस संसार में कि जिससे हम प्रेम करते हैं अथवा जिससे हम लगाव रखते हैं। प्रेम शब्द का बार बार मैं प्रयोग इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि संसार में उसको प्रेम समझा जाता है। वास्तव में प्रेम कोई और है, लेकिन संसार के उदाहरण से अगर समझें तो दुनिया में जिससे प्रेम किया जाता है या करते हैं तो वो ये सोचते हैं कि मैं, मेरी इच्छा ये पूरी करे, मैं ऐ, मैं ऐसा चाहता हूँ या चाहती हूँ तो मेरी इच्छा को ये पूरी करे, मेरे से बात करे, मेरे साथ रहा करे। हम ये नहीं सोचते कि सामने वाले की इच्छा क्या है, प्रेमी अथवा प्रेमिका की, प्रेमास्पद की इच्छा क्या है। हम अपने आप को आशिक तो कह देते हैं, लेकिन अपने मासूक की अथवा अपने प्रेमास्पद की इच्छा क्या है, वो किस में खुश है, हम उसको नहीं देखते। अगर वास्तविक प्रेम है इस संसार में तो उसमें छोड़ देने का नाम प्रेम है। दुनिया में अगर कहीं किसी के प्रेम उदाहरण को देखना है तो हम राधा कृष्ण के प्रेम संबंध को देख सकते हैं। राधा और कृष्ण के बीच में जो प्रेम था वो दिव्य था, लौकिक कोई मोहजन्य प्रेम नहीं था। आप उनके संबंधों को देखें, ऐसा नहीं है कि दो राधा और कृष्ण का आपस में विवाह ही नहीं हुआ।
हाँ, चूंकि उनके अंदर जो शक्ति है किसी न किसी जीव के ऊपर आकर के विराजमान हुई है, एक किसी को प्रबोधित करने के लिए अलग अलग तरह की लीला हुई है जिससे कि लोगों को प्रश्न खड़ा करने का मौका मिलता है, लेकिन वास्तव में उन दोनों के प्रेम में कहीं कोई दाग नहीं है, कहीं कोई स्वार्थ नहीं है। राधा का विवाह किसी और के साथ हो रहा है तब भी कृष्ण जी उनसे प्रेम कर रहे हैं, विवाह होने के बाद भी, क्योंकि प्रेम उस शरीर का भूखा नहीं होता है कि प्रेमी सामने ही हो अथवा प्रेमी का सामने ही हो तभी मैं उससे प्रेम कर सकता हूँ, ऐसा नहीं है। आज हम संसार में क्या समझा जाता है, एक लौकिक उदाहरण को अगर देखें तो किसी लड़की का अथवा किसी लड़के का लड़की से, लड़की का लड़के से अफेयर अथवा प्रेम संबंध चलता है। तो अपने प्रेम संबंध की वो मंजिल किसको समझते हैं? अपने प्रेम संबंध की मंजिल, अंतिम लक्ष्य किसको समझते हैं? शादी को, कि विवाह हो गया तो हमारे प्रेम की विजय हुई, हमारे प्रेम की मंजिल पूरी हो गई। लेकिन ये सिर्फ फिल्मों में ऐसा संभव होता है। मैं संसारिक बातें करके सुंदर साथ को लग रहा होगा कि मैं पूरी तरह संसार का ही उदाहरण दे रहा हूँ, क्योंकि संसार का उदाहरण दिए बिना प्रेम संबंध को समझा ही नहीं जा सकता है। आज तक हमने जिसको प्रेम समझा वास्तव में वो प्रेम नहीं है, ये बात समझाने के लिए भी ये उदाहरण पर देना आवश्यक है। तो संसार में जैसे फिल्मों में देखा जाता है कि प्रेमी अपने प्रेमिका को पाने के लिए दुनिया वालों से लड़ता है, प्रेमिका दुनिया वालों से लड़ती है, उसके बाद में फिल्म तो समाप्त हो जाता है, लेकिन सांसारिक जीवन उतने में समाप्त नहीं होता है। विवाह होना अंतिम लक्ष्य नहीं है, वो तो एक दूसरे पड़ाव की शुरुआत है। लेकिन आज हम देखते हैं, आज आप गूगल में सर्च करके देख लीजिए या किसी ज्ञानी व्यक्ति से, विद्वान व्यक्ति से पूछ लीजिए कि भारत में सबसे अधिक डिवोर्स के जो केस हैं, संबंध विच्छेद के, तलाक के जो केस हैं, वो किसके होते हैं? तो एक सर्वे के मुताबिक ये बात सामने आई है कि सबसे अधिक डिवोर्स उन लोगों के होते हैं जिनका प्रेम विवाह हुआ था, लव मैरिज जिसको कहते हैं। तो प्रेम विवाह का सबसे अधिक डिवोर्स होता है। तो ये कौन सा प्रेम हुआ? ये तो प्रेम नहीं हुआ। डिवोर्स होने के पीछे कारण क्या है कि किसी न किसी भी प्रकार की जो लौकिक इच्छा है, लौकिक इच्छा का मतलब जब प्रेम प्रसंग चल रहा होता है विवाह से पहले, प्रेमी प्रेमिका दोनों एक दूसरे से अलग अलग प्रकार के वायदे करते हैं, अलग अलग प्रकार के वादे करते हैं और उन वादों के मुताबिक एक्सपेक्टेशन, उम्मीदें बढ़ जाती है। वो उम्मीद जब पूरी नहीं होती है तो उसके बाद में नौबत वहाँ तक की आ जाती है। तो ये प्रेम नहीं हुआ, ये क्या है? लौकिक एक मोह है और जब स्वार्थ पूरा नहीं हुआ किसी तरह का, तो स्वार्थ से जो टिका हुआ संबंध था, उस संबंध की जो नींव थी वो ही धराशायी हो गई, और जब नींव धराशायी हो गई तो फिर वो मकान कहाँ पर रह सकता है। तो ये मोह है। मोह के बाद आता है स्नेह। स्नेह अथवा ममत्व, ममता। जैसे माता-पिता अपने बच्चों से करते हैं, एक भाई अपनी बहन से करता है, एक बहन अपने भाई से करती है। तो ये एक स्नेह होता है, एक ममत्व होता है। वहाँ पर सिर्फ उस व्यक्ति का ध्यान रखा जाता है, उसमें कोई भौतिक स्वार्थ नहीं होता है। लेकिन आज संसार में देखा जाता है कि उसके पीछे भी कोई ना कोई स्वार्थ जुड़ा होता है। भौतिक स्वार्थ एक प्रेमी प्रेमिका की तरह अथवा पति पत्नी की तरह भौतिक स्वार्थ भले ही ना हो, लेकिन किसी दूसरे प्रकार का, इससे थोड़ा सूक्ष्म है लेकिन दूसरे प्रकार का स्वार्थ रहता है कि ये मेरा ख्याल रखे। पहले वाले संबंध से दूसरे वाला संबंध थोड़ा बेहतर है, लेकिन प्रेम उससे भी ऊपर है। अब इससे ऊपर अगर हम जाएं तो इस संसार के इश्क अथवा संसारिक प्रेमी प्रेमिकाओं का उदाहरण दे सकते हैं। आप सोनी महिवाल को देख लीजिए, हीर रांझा को देख लीजिए, ससी पुन्हू को देख लीजिए, जैसल तोरल को देख लीजिए। तो ऐसी कहानियाँ जो भी हमें सुनने में आती हैं तो उसमें कोई मोह का संबंध नहीं रहता है, उनमें सिर्फ देना ही देना रहता है। आप राधा कृष्ण का संबंध भी देखेंगे तो उसमें भी सिर्फ देना ही देना है, सिर्फ सामने वाले की खुशी देख रहे हैं, सामने वाले की खुशी के लिए कुछ भी कर रहे हैं, बिना किसी एक्सपेक्टेशन के, बिना किसी उम्मीद के। तो संसारिक जो सोनी महिवाल शशि पुन्नू का जो उदाहरण दिया, वो भी एक संसार में प्रेम का उच्च आदर्श अथवा उच्च उदाहरण प्रस्तुत करती हैं। और राधा कृष्ण का प्रेम तो उनसे भी ऊपर का है, क्योंकि उनमें जो प्रेम है वो है कृष्ण जी के अंदर राज्य विराजमान है, राधा जी के अंदर श्यामा जी विराजमान है, परम धाम के भाव से राज्य प्रेम कर रहे हैं। शशि पुन्हू, सोनी महिवाल इत्यादि में वो कोई भाव नहीं है, उनका भाव भी संसार का ही है, लेकिन संसारिक कोई इच्छा नहीं है। वो संसार के हैं लेकिन संसार की कोई लौकिक कामना नहीं है। तो उनका प्रेम इस दुनिया में तो सर्वश्रेष्ठ है, लेकिन इससे भी जो सर्वश्रेष्ठ प्रेम है वो राधा कृष्ण का है। लेकिन जब हम आज जागनी ब्रह्मांड में बात करते हैं तो राधा कृष्ण से भी उच्च जो प्रेम होना चाहिए वो ब्रह्म सृष्टियों का राज्य से होना चाहिए। कारण इसके पीछे उतना प्रेम तो नहीं कर सकते। ऐसा नहीं कि नहीं कर सकते, नहीं कर सकते कहने का मेरा भाव ये है कि हर कोई वैसा प्रेम नहीं कर सकता। लेकिन अगर इस जागनी के ब्रह्मांड में जागृत ब्रह्म सृष्टि राज्य से प्रेम करती है तो वो प्रेम राधा कृष्ण के प्रेम से भी ऊपर का होगा। क्यों? क्योंकि राधा कृष्ण के प्रेम में सिर्फ कृष्ण जी को अपनी और राधा जी की पहचान है, राधा जी को न अपनी पहचान है न कृष्ण जी की पहचान है, बस प्रेम है तो है। लेकिन इस जागनी के ब्रह्मांड में जागृत ब्रह्म सृष्टि को स्वयं की भी पहचान है और राज्य की भी पहचान है। तो उस अवस्था का प्रेम कैसा होना चाहिए, ये वास्तव में इस प्रकरण का विषय है। इसके आगे भी परिक्रमा के अंदर जो प्रक-, तीसरा प्रकरण है उसमें भी सूरत इश्क पैदा होने की ये प्रकरण है कि इश्क पैदा होने के बाद अवस्था कैसी हो जाती है। सूरत का मतलब स्थिति, अवस्था, हालत कैसे हो जाती है, वो उस प्रकरण में व्यक्त किया गया है, बताया गया है। अब यहाँ इश्क की, प्रेम की वास्तविकता अथवा उसकी परिभाषा बताते हुए, चूँकि परिभाषा बता पाना तो संभव नहीं है, फिर भी इस संसार के शब्दों में एक वर्णन करने का प्रयास किया गया है। और इंद्रावती जी कह रही हैं, ब्रह्म इश्क एक संग, ब्रह्म और प्रेम में कोई अंतर ही नहीं है। अगर ब्रह्म को पाना है तो सबसे पहले प्रेम को हृदय में बसाना पड़ेगा। जैसे कि नानक जी कहते हैं, जिन प्रेम किया तिन ही प्रभु पायो। उन्होंने प्रभु कहा, चूंकि इस दुनिया के लोग अथवा जीव सृष्टि तो उनको प्रभु के भाव से ही जानते हैं। वाणी कहती है धनी मेरा प्रभु विश्व का, लेकिन फिर भी उन्होंने कह दिया, उनको इतना पता है कि परमात्मा को अगर पाना है तो प्रेम चाहिए। बाइबल का कथन है, the God is love and love is God. Jesus Christ ने कहा कि प्रेम और ब्रह्म एक ही है, प्रेम ब्रह्म है, ब्रह्म प्रेम है। और वही बात वाणी कह रही है, ब्रह्म इश्क एक संग सो तो बसत वतन अभंग। प्रेम और ब्रह्म दोनों इस संसार में नहीं हो सकते। उनकी वास्तविकता, उनका वास्तविक स्वरूप इस संसार में नहीं है। ब्रह्म का भी केवल आवेश स्वरूप इस संसार में आया है और प्रेम की भी सिर्फ एक प्रतिकृति अथवा सिर्फ छाया मात्र इस संसार में। जैसे वाणी का एक कथन है ज्ञान के परिप्रेक्ष्य में कि एक बूंद आई हक दिल से, तिन कायम किए थिरचर, सो एक बूंद की सिफत देखियो, ऐसे हक दिल में कई सागर।
परम धाम से प्रेम की एक बूंद इस संसार में अगर आ गई, वैसे वो चौपाई ज्ञान के संदर्भ में है, लेकिन वही वहीं अगर प्रेम के संदर्भ में भी देखा जाए तो ये चौपाई लागू होती है। युगल स्वरूप के अथवा राज्य के हृदय में प्रेम का जो अथाह सागर है, अथाह का मतलब जिसका कोई पारावार नहीं है, तो उस सागर में से एक बूंद इस संसार में आई, अगर आई तो इस संसार को अखंड मुक्ति का सौभाग्य प्राप्त हो रहा है। और ऐसे राज्य के हृदय में अनंत सागर हैं। एक सागर की एक बूंद आने से अवस्था ऐसी बन जाती है। आज हम जो बात कर रहे हैं संसारिक प्रेम संबंध का, मोह के संबंध से करोड़ों गुना प्रेम संसार के प्रेमियों में होता है, जिनको हम इसके हिरसी कहते हैं, ससी पुनो, सोनी महिवाल इत्यादि उन प्रेमियों में मोह के संबंध के प्रेमियों से करोड़ों गुना प्रेम उनके अंदर होता है। उनसे करोड़ों गुना प्रेम स्वर्ग वैकुंठ के अंदर है। उनसे करोड़ों गुना प्रेम योग माया के अंदर है और योग माया से अनंत गुना प्रेम परम धाम में है राज्य और ब्रह्म सृष्टियों के अंदर। सोचिए कि उस अनंत प्रेम को भाग करते करते, छनते छनते इस संसार में अगर हम प्रेम की परिभाषा लगाएँ तो मैंने पहले ही कहा कि संसार में जो मोह का संबंध होता है, मोह के संबंध से करोड़ों गुना प्रेम तो शशि पुण्य के अंदर है। अब हम अपने में तुलना करें, पहले हमने दूसरों में तुलना कर ली, अब हम जब अपने में तुलना करते हैं कि हमारे अंदर राज्य के लिए कितना प्रेम है, हमारे अंदर तो पहले वाले प्रेम के बराबर भी नहीं है। मोह वाले संबंध में भी, जिसको हम इससे इसके नफ्सी कहते हैं, उस मोह वाले संबंध में भी क्या होता है कि जब जब तक भी मोह का संबंध पूरा हो रहा है, जब तक संसारिक स्वार्थ पूरा हो रहा है, तब तक के लिए ही सही है, लेकिन वो अपने प्रेमी अथवा प्रेमिका को पाने के लिए सबसे लड़ते हैं, सारी दुनिया से लड़ लेते हैं। पहला एक एक पॉइंट आप याद रखते जाइएगा। दूसरा, उससे बात करने के लिए हम समय निकालते हैं। अगर संसार में प्रेम हो जाता है तो हम अपने प्रेमी अथवा प्रेमिका से बात करने के लिए किसी न किसी रूप में टाइम मैनेज कर लेते हैं। उसको खुश करने के लिए हम सैकड़ों उपाय कर लेते हैं, दर्जनों उपाय कर लेते हैं, अपना अपना स्वार्थ ही सही, लेकिन उसको पूरा करने के लिए भी उसको खुश रखना तो अनिवार्य होता है। तो उसको खुश रखने के लिए हम अनेकों उपाय करते हैं। अब वहीं पर राज्य को देखें, राज्य तो कभी नाराज भी नहीं होते कि उनको खुश करने के लिए अनेक उपाय करना पड़े। हम अपने अंदर प्रेम लाएं, बस उतना ही पर्याप्त है उनके लिए। राज्य तो कहते हैं एक बार याद करो मुझे, मैं जी जी करूं दस बेर। कुरान का कथन है कि खुदा मोमिनों की एक बंदगी का हजार गुना फल देता है, तो हमारे अंदर थोड़ा सा भी प्रेम आ जाए वो पर्याप्त है।
लेकिन हमारे अंदर तो उतना भी नहीं आता। संसारिक प्रेम के संबंध से भी हम बहुत पीछे हैं, संसारिक मोह के संबंधियों से भी हम बहुत पीछे हैं। क्या हम राज्य के लिए समय निकालते हैं? जिनके लिए हम कहते हैं कि हम हम उनके आशिक हैं। चौपाई तो कह देते हैं, वाणी हम गायन तो करते हैं कि ब्रह्म सृष्टियां आशिक है। राज्य ने अपने आप को आशिक कहा, वाणी में राज्य और ब्रह्म सृष्टि दोनों को आशिक कहा है, लेकिन जहां राज्य ने अपने आशिकी को, अपने प्रेम प्रेमी होने के दावे को पूरा किया है, वहीं पर ब्रह्म सृष्टियां दूर दूर तक भी उनके निकट नहीं है। राज्य के जैसा प्रेम तो बहुत दूर की बात है। मैंने जैसे तीन उदाहरण दिए, न तो हम राज्य को पाने के लिए अथवा राज्य से बात करने के लिए समय निकालते हैं, हम तो समय न होने का बहाना बनाते हैं, न हम राज्य को खुश करने के लिए कोई अपने तरफ से अतिरिक्त प्रयास करते हैं, कुछ भी नहीं करते, और न हम राज्य के लिए दुनिया से लड़ने के लिए तैयार होते हैं। राज्य के लिए दुनिया से लड़ना बहुत बड़ी बात है। अगर हम राज्य के लिए दुनिया से लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं तो अपने आप ही राज्य हमें बल देते जाते हैं। लेकिन हम क्या सोचते हैं कई बार, मैं सबको ये नहीं कह रहा हूँ कि दुनिया को छोड़ छाड़ करके जंगल घुस जाइए अथवा संन्यास ले लीजिए, लेकिन हाँ, अगर आपकी परिस्थिति घर में ही ऐसी है कि आप राज्य को राज्य के लिए भरपूर समय निकाल पा रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं मिल पा रहा है तब भी हमें घबराना नहीं चाहिए। राज्य पर भरोसा करके, क्योंकि उसी को तो ईमान कहा गया ना, उसी को प्रेम कहा है। इस संसार में जिन माता पिता ने 22 साल, 23 साल, 25 साल तक किसी का पालन पोषण किया होता है, उनको भरपूर प्रेम दिया होता है, लेकिन संसार में किसी से लगाव हो जाता है तो फिर हम उन सबको ठोकर मार देते हैं। एक लड़की, इस संसार की एक लड़की, एक अनजान लड़के, जो अनजान लड़का जो किसी का सबको पता है, सब समाचार देखते रहते हैं, सबको आपस के वातावरण के विषय में भी पता होता है, किसी लड़की को एक महीने पहले से जान रही होती है, उसके साथ भाग जाती है। कोई छः महीने से या एक साल या दो साल से किसी के साथ परिचय होता है तो उसके लिए अपने माता पिता से जो 24-25 साल जिन्होंने पाला पोसा है उनसे लड़ने के लिए तैयार होती है। तो सोचिए कि जो 400 वर्षों से इस ब्रह्मांड में, इस कालमाया के ब्रह्मांड में अपना संबंध निभा रहा है, अपने प्रेमी होने का संबंध निभा रहा है, तो हमें उनके प्रति कितना ईमान रखना चाहिए। उस लड़की को तो ये भी पता नहीं है कि ये लड़का क्या करता है, कितना कमाता है, ये भी पता नहीं है, वो पालन पोषण कर पाएगा, भरण पोषण कर पाएगा कि नहीं, ये भी पता नहीं है। और ये भी पता नहीं होता कि वास्तव में ये प्रेम करता है कि नहीं करता है। क्या बहला फुसला करके, क्योंकि ऐसे बहुत सारे केस आपको देखने को मिलते हैं कि प्रेम कर, प्रेम के चंगुल में फंसा लेते हैं, प्रेम का झांसा देते हैं और पालन पोषण का झांसा देते हैं, शादी का झांसा दे देते हैं और फिर लूट लेते हैं। भौतिक रूप से धन भी लूट लेते हैं, इज्जत भी लूट लेते हैं और उसके बाद में फिर बेच देते हैं। ऐसे ऐसे दुखद उदाहरणों के होते हुए भी संसार में एक लड़की कि जिससे एक महीने से छः महीने से या साल भर से परिचित होती है, उस पर अपना सब कुछ समर्पित करती है, आंख बंद करके भरोसा करके बाकी सबका भरोसा तोड़ ताड़ करके वो चली जाती है। लेकिन जिसके विषय में हम कहते हैं कि वो हमें एक फूल के पंखुड़ी के बराबर भी दुख देने वाला नहीं, उसके लिए हमारे अंदर प्रेम नहीं है। तो हम सिर्फ मुख से प्रेम कहते हैं। मुख से प्रेम कहने से हृदय में वो प्रेम नहीं आता है। उसके लिए क्या करना चाहिए? क्योंकि सिर्फ प्रेम क्यों नहीं आ रहा है, प्रेम नहीं हो रहा है, ये कहना तो समाधान नहीं है। समाधान के विषय में भी चर्चा होनी चाहिए। तो समाधान ये है कि सबसे पहले तो हम अपने आप को पहचानें कि हम कौन हैं। वाणी में अध्यात्म जगत के प्रत्येक शंका का, प्रत्येक प्रश्न का समाधान किया हुआ है। जब हमारे अंदर ये शंका है कि हम, हमारे अंदर प्रेम क्यों नहीं आ पा रहा है, तो हम उस शंका को भी वाणी के माध्यम से अगर दूर करने का प्रयास करें तो वाणी ये उत्तर देती है कि सबसे पहले हम अपने स्वरूप को पहचान करें। इसलिए किरण तन की किरण तन की पहली चौपाई में कहा, पहले आप पहचानो। जब हमें अपने स्वरूप की पहचान हो गई तो तुरंत अगला प्रश्न क्या उत्पन्न होता है कि मैं मैं कौन हूँ जैसे आए, उसका उत्तर क्या आता है? मैं कौन हूँ अगर हम प्रश्न करते तो उसका उत्तर आता है कि हम शरीर नहीं है, हम आत्मा हैं। अब अगला प्रश्न होता है कि मैं कहाँ से आया हूँ। जब हम उसका उत्तर ढूंढते हैं तो हम अपने मूल निवास की तरफ जाते हैं कि आत्मा अगर अन, आत्मा अगर अजर है, अमर है, अनंत है, अखंड है, तो उसके आगमन का जो स्रोत है अथवा उसके आगमन का जो स्थान है वो भी अखंड ही होगा। तो हम अखंड की तरफ पहुंचते हैं पहुंचते हैं और फिर अखंड की तरफ विचरण करते करते हमें ये प्रमाण मिलता है कि हद पार बेहद है, बेहद पार अक्षर, अक्षर पार वतन है। तो जब हम अक्षर पार वतन की तरफ पहुंचते हैं, अब अगला प्रश्न होता है मेरी आत्मा का प्रियतम कौन है? तीसरा प्रश्न, और प्रश्न में ही उत्तर छिपा हुआ है। जो हमने प्रश्न किया, जो पहला प्रश्न था, तो तीसरे प्रश्न में पहले प्रश्न का उत्तर छिपा हुआ है। अगर हम गहराई से विचार करें, हमने क्या कहा, मेरी आत्मा का प्रियतम कौन है? प्रियतम का अर्थ क्या होता है? प्रियतम इज द सुपरलेटिव डिग्री. आपने डिग्री पढ़ा होगा इंग्लिश में, आप हिंदी में भी देखें, जैसे अच्छा होता है, अच्छा के बाद अगर उससे और अच्छा कहना है तो हम कहते हैं बेहतर है।
और सबसे अच्छा होगा तो उसको हम कहते हैं बेहतरीन है। इंग्लिश में क्या कहते हैं? गुड, बेटर और बेस्ट। वैसे ही प्रिय शब्द है। प्रिय का मतलब जिससे लगा होता है, प्रेम होता है, जिससे प्यार होता है। प्रियतर होता है जो जिससे और अधिक प्रेम होता है, लेकिन प्रियतम अधिकतम जैसे हम कहते हैं, अधिकतम का मतलब लास्ट लिमिट, प्रियतम का मतलब ये कि उससे प्यारा कोई और हो ही नहीं सकता। तो जैसे हमने तीसरा प्रश्न किया कि मेरी आत्मा का प्रियतम कौन है, मतलब मेरी आत्मा का सबसे प्रिय कौन है, ये प्रश्न हुआ, लेकिन कभी हमने उस पर विचार ही नहीं किया। जब हम ये कहते हैं कि मेरी आत्मा का सबसे प्रिय कौन है, तो उत्तर क्या मिलेगा कि जो हमें बिना किसी शर्त के, बिना किसी गिले शिकवे के सिर्फ प्रेम ही प्रेम करता है, जो हमसे प्रेम के अलावा और कुछ चाहता ही नहीं है। वाणी कहती है ना कि महामती कहे तुम पर मोमिनो, दम दम जो बरतत सो सब इश्क हक का, और कुछ नहीं, सिर्फ इश्क है। तो वो सब राज्य का प्रेम है, तो जो हमसे सबसे ज्यादा प्रेम करता है वही तो हमारा प्रियतम हुआ। तो जब हमें ये पता चला, जब हमें ये पता चलता है कि राज्य हमसे सबसे अधिक प्रेम करते हैं, तो हमारे हृदय में भी अपने आप ही प्रेम का जो अंकुर है वो उत्पन्न होने लग जाएगा। पहला, ये पहला कारक हुआ राज्य के प्रति प्रेम आने में। दूसरा, इस संसार के अगर उदाहरण को देखें, संसार में प्रेम किससे होता है? भौतिक मोहजन्य प्रेम का ही अगर उदाहरण लेना है तो संसार में वो लगाव किससे होता है? देखने में सुंदर हो, बोली उसकी मधुर हो, अच्छा कमाता हो तो उससे लगाव हो जाता है, हमारा ध्यान रखता हो तो उससे लगाव होता है। अब देखें राज्य से सुंदर कौन है दुनिया में? इसलिए बार बार वाणी पढ़ने की बात की जाती है, क्योंकि वाणी में सागर के अंदर, सिंगार के अंदर, किरंतन के कुछ प्रकरणों के अंदर राज्य के शोभा का, सौंदर्य का, सिंगार का जो वर्णन किया है, उसको अगर हम पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा कि इतना सुंदर भी कोई हो सकता है। और जब उससे कोई सुंदर है ही नहीं तो दुनिया में सुंदरता ढूंढने कोई जाएगा ही नहीं। जब हमने अपने प्रियतम की सुंदरता को पहचान लिया तो हमें उसको देखने की इच्छा होगी। एक मैं भौतिक उदाहरण देता हूँ। आपने अलाउद्दीन खिलजी का नाम सुना होगा, पद्मावत आपने आपने तो पिक्चर भी देखी है, इतिहास में पढ़ा है। तो जब खिलजी ने सुना सौंदर्य के विषय में, आज की तरह कैमरा नहीं था, उसने सिर्फ वर्णन सुना था और किसी चित्रकार ने चित्र बनाया होगा, चित्रकार आज की तरह फोटो नहीं बना सकता, फिर भी उसने अपने तरफ से प्रयास किया। और जब जब उसने खिल खिलजी ने पद्मावती के सौंदर्य का वर्णन सुना तो वो उसको पाने के लिए तड़प उठा और उसको पाने के लिए उसको अब दूसरे परिणाम क्या होंगे उसकी चिंता नहीं है।
और अपना सब कुछ झोंक देता है पद्मावती को पाने के लिए। सोचिए कि एक संसार का एक कामी व्यक्ति, संसार का एक क्रूर व्यक्ति किसी की सुंदरता को देख करके उसको पाने के लिए इतना आतुर लालायित हो सकता है। हमारे सामने तो जिस ब्रह्म को स्वरूप कृतनुम कहता है Veda, सौंदर्य का निर्माता जिसको कहा गया है, वाणी जिसको स्वरूप सुंदर संकोल सकोमल कह करके वर्णन कर रही है, उसकी सुंदरता का इतना वर्णन सुनते हुए भी अगर हमारे अंदर प्रेम नहीं आ पा रहा है तो फिर दोष किसका है? तो हम राज्य के श्रृंगार को प्रतिदिन पढ़ें। कमी इस, कमी हमारी ये है कि हम उस पर ध्यान नहीं देते, हम गहराई से नहीं पढ़ते। हम जब पढ़ते हैं तो हम पलटते हैं। हम वैसे पढ़ें जैसे मान लीजिए कोई सामने स्वरूप है और उसको हम देख रहे हैं, हम एक धारणा करें। योग में जो धारणा की बात की जाती है वो ये है, एक तरह का वो इमेजिनेशन है, कल्पना है, लेकिन वही कल्पना कुछ समय के बाद में वास्तविकता में बदल जाएगी। पहला। दूसरा, मैंने कहा पहला जो लगाव होता है वो रूप देख करके होता है। दूसरा उसके, उसकी बोली कितनी मधुर है। और जब हम संसार की किसी बहुत मीठा बोलने वाले को सुनते हैं, गाने वाले को ही देख लीजिए, चाहे पुराने ज़माने में मोहम्मद रफ़ी साहब हुआ करते थे, मन्ना डे हुआ करते थे, फिर गज़ल गायक इत्यादि अलग-अलग हुए। उन, उनका जब गाना आता है तो उन, उनको हम सुन, हम चाहते हैं कि सुनते रहें। आज के ज़माने में में भी ऐसे बहुत सारे गायक हैं। वैसे ही इस संसार में कोई बहुत प्रेम से बोलता है, प्यार से बोलता है, मान लीजिए उदाहरण के लिए बहुत सारे ऐसे प्रवक्ता हैं, प्रवचन करने वाले भी हैं, उनको लोग क्यों सुनते हैं? क्यों बहुत प्रेम से बोलते हैं। लेकिन सोचिए कि जाको नाम ही रसना होसी कैसी मीठी हक, जिनकी जैसी बुजुर्गी जुबा होत तिन माफक। राज्य को रसना कहा गया है, तो सोचिए कि उनकी जुबां कितनी मीठी होगी। संसार में कोई व्यक्ति इतना प्रेम से बोल सकता है, इतना मधुर बोल सकता है, तो राज्य कितना मधुर बोल सकते होंगे? क्योंकि राज्य के अंदर जितनी मधुरता है, इस संसार की संपूर्ण मधुरता को एक साथ रखा जाए तो राज्य के हृदय की मधुरता के, राज्य की जुबान की मधुरता की एक बूंद के बराबर भी नहीं है। लेकिन हम उसके तरफ भी ध्यान नहीं देते। जब भी हम वाणी पढ़ें, थोड़ी देर के लिए मैं सभी सुंदर साथ से एक गुजारिश, एक प्रार्थना करूं, करता हूँ, एक दिन के लिए आज ये चर्चा सुने। चर्चा सुनने के बाद मेरी इस बात को ध्यान में रखते हुए एक प्रकरण कोई भी मेरे मन में जो आ रहा है, एक प्रकरण आप उठा लीजिए, श्रृंगार ग्रंथ का है, कि रूहों मेरे तुम्हारा आशिक। जबरदस्ती किसी के साथ नहीं है, लेकिन एक दिन के लिए मेरी बात मान करके ये प्रकरण आप उठा लीजिए, रूहों मेरे तुम्हारा आशिक। अथवा अगर ये नहीं तो अब जाग देखो सुख जागनी, ये प्रकरण देख लीजिए। इन दोनों में से कोई भी एक प्रकरण आप पढ़िए और पढ़ते हुए आप टीका भी मत पढ़िए, मैं टीका पढ़ने के लिए भी नहीं कह रहा हूँ। हाँ, अगर आपको अर्थ समझ में नहीं आता तब टीका में देखिए, लेकिन ये भाव लेकर के पढ़िए कि राज्य हमसे बात कर रहे हैं कि रूहों मैं तुम्हारा आशिक हूँ और मैं तुम्हें तुम्हारे अंदर प्रेम का लज्जत देने के लिए, प्रेम का स्वाद देने के लिए मैं क्या क्या कर रहा हूँ, आप वो देख लीजिए। ये भाव देखते हुए और ये भाव रखते हुए कि राज्य हमसे वाणी की इन चौपाइयों के माध्यम से बात कर रहे हैं। उसके बाद आप उस प्रकरण को पढ़ करके देख लीजिए, फिर आपके अंदर अगर भाव में कोई परिवर्तन नहीं, नहीं आया तब आप कहना। उसके बाद बात हुई थी लौकिक स्वरूप की, उसके बाद दूसरी बात हुई बोली की अथवा वचन के मधुरता की। उसके बाद भौतिक संपदा देखी जाती है। भौतिक संपदा तो राज्य के अनंत वैभव के सामने, अनंत ऐश्वर्य के सामने कुछ भी नहीं है। उस परमात्मा को Veda में इंद्र कहा गया है, जो हर प्रकार के ऐश्वर्य का स्वामी है। हम भी जैसे उनको श्री जी कहते हैं ना, श्री का मतलब ऐश्वर्य होता है। तो उनके वैभव की तुलना इस संसार की किसी भी वैभव से कैसे किया जा सकता है? इस संसार का संपूर्ण, इस संपूर्ण ब्रह्मांड का वैभव एक तरफ रखा जाए वो स्वप्न का है, और परम धाम का एक कंकड़ एक तरफ रखा जाए, वाणी कहती है अर्श की एक कंकड़ी उड़ावे चौदह तबक, तो उनके वैभव से तो तुलना ही नहीं की जा सकती है। इस संसार में एक माणिक्य मिलता है तो लोग गौरव से अथवा घमंड से फूले नहीं समाते। परम धाम में माणिक पहाड़ है, पुखराज पहाड़ है, हीरे की पाल है। परम धाम में चौसठ थंभों का जब हम विवरण सुनते हैं अथवा वाणी में पढ़ते हैं, आप परम धाम के वैभव को परिक्रमा ग्रंथ में देख लीजिए। परिक्रमा की ही चौपाई की हम चर्चा कर रहे हैं। परिक्रमा ग्रंथ में आगे परम धाम के वैभव का वर्णन सुन लें, राज्य के आभूषणों का वर्णन सुन लें, तो उस वैभव के सामने इस संसार का सारा धन, सारा वैभव फीका है, कुछ भी नहीं, नश्वर है। तो जब हम इस भाव से राज्य को याद करेंगे तो स्वतः ही हृदय में प्रेम का जो अंकुर है वो फूटना शुरू होगा। और जैसे जैसे हम चितवनी के मार्ग में आगे बढ़ेंगे, उस प्रेम को दिल में बसा करके, जैसे वाणी कहती है ना कि पंथ होवे कोट कलप, प्रेम पहुंचावे मिने पलक, वो प्रेम ला करके अगर हम ध्यान करते हैं और पल भर के लिए भी वास्तव में वो प्रेम आ जाता है, तो फिर हम हमें राज्य को अपने हृदय में बसाने से कोई नहीं रोक सकता है।
तो ऐसा भाव लेते हुए हम वाणी पढ़ें, चितवनी करेंगे। चितवनी करते हुए मैं ये नहीं कहता कि एक ही दिन में आपको दर्शन हो जाएगा, लेकिन कुछ न कुछ राज्य के प्रेम की कुछ न कोई न कोई एक न एक बूंद तो आपके हृदय में आएगी, कोई न कोई अनुभव आएगा। लेकिन हाँ, हमारे अंदर वो भाव होना चाहिए। अगर कोई भी अनुभव नहीं हो रहा है, इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं हम में वो कमी है, कहीं ना कहीं हम बुद्धि का प्रयोग कर रहे हैं, कहीं ना कहीं हम अपनी इलम की चतुराई का प्रयोग कर रहे हैं। तो इस भाव से अगर हम चितवनी करने लग जाते हैं तो जो प्रेम का अंकुर फूटा है उसमें चितवनी के माध्यम से अंदर एक तरह का विरह आएगा कि इतना जो सुंदर स्वरूप है, इतना प्रेम ही स्वरूप है, इतना प्रेम से बोलने वाला स्वरूप है, उसको हम देख नहीं पा रहे हैं, उसका हम दीदार नहीं कर पा रहे हैं। तो हृदय में अपने आप ही एक तरह से दुख और उसके बाद विरह पैदा होगा। और विरह से जो अश्रु धारा धारा निकलेगी, चाहे वो बाहर व्यक्त हो चाहे न हो, लेकिन विरह की जो धारा बहेगी तो उस प्रेम के अंकुर में विरह पड़ते ही वो प्रेम वृक्ष के रूप में बढ़ना शुरू होगा और एक अवस्था ऐसी आएगी कि राज्य के दीदार के रूप में, उनके दर्शन के रूप में फलीभूत होगा। तो इसीलिए ये प्रेम की महत्ता है कि प्रेम के एक अंकुर के फूटने से हम किस तरह से राज्य के दर्शन को प्राप्त कर सकते हैं, राज्य के अंदर जो प्रेम है उसको प्राप्त कर सकते हैं। जब प्रेम और ब्रह्म दोनों एक स्वरूप है, ब्रह्म को पाना है तो प्रेम अपने हृदय में लाना होगा, हमें अपने हृदय को भी प्रेममय बनाना होगा। और वो प्रेम कहीं पर खेत में, बाजार में बिकने वाली चीज़ नहीं है, कहीं पर मिलने वाली चीज़ नहीं है, ये तो अंदर से उत्पन्न होने वाली चीज़ है। और अंदर से उत्पन्न कैसे होगी? जब हम राज्य के गुणों को जानेंगे, उनके गुणों को हम वाणी के माध्यम से पढ़ेंगे, चितवनी चर्चा के माध्यम से सुनेंगे और चितवनी में उसको अनुभव करने का प्रयास करेंगे। और जैसे जैसे चितवनी में शुरुआत में चिंतन होता है, ध्यान हमारा नहीं लगता, चिंतन होता है, लेकिन जैसा जैसा हम चिंतन करते जाते हैं हमारा निर्माण भी वैसा वैसा ही होता जाता है, हमारे अंदर वैसी पवित्रता आने लगती है। और एक दिन ऐसा समय आएगा कि हमारे अंदर के सारे विकार समाप्त हो जाएंगे और विकार के समाप्त होने के बाद हमारे हृदय में जो युगल स्वरूप की छवि पहले से विराजमान है, पर्दा समाप्त हो जाएगा और हम उनके स्वरूप को अपने हृदय में अनुभव कर पाएंगे। तो सभी सुंदर साथ से इसी प्रार्थना के साथ कि चर्चा के समाप्त होने के बाद समय निकाल करके जिस जिस भाव से मैंने कहा उस भाव से हम वाणी पढ़ें उन दो प्रकरणों को। आपकी इच्छा हो तो आप कोई और भी कर सकते हैं, लेकिन मेरा विशेष आग्रह है क्योंकि ये दोनों प्रकरण में हमें ऐसा लगता है, वैसे तो सारी वाणी राज्य हमसे बात कर रहे हैं, लेकिन अलग-अलग स्तर है, प्रकाश की वाणी का स्तर अलग है, उसमें जीव को प्रबोधित किया है अधिकतर, लेकिन जब हम आत्मभाव से बात कर रहे हैं तो मेरी एक व्यक्तिगत जो इच्छा है, व्यक्तिगत आप सबको एक सुझाव है कि ये दो प्रकरण पढ़ें। पढ़ने के बाद जो भी अनुभव हमें हो, तो मैं ये नहीं कहता कि आप अनुभव को साझा करें, लेकिन अगर आपको लाभ हो तो आप जैसे चर्चा सुनते हैं, चर्चा के बाद इस चर्चा के आप टिप्पणी में, कमेंट में भी कह सकते हैं, बता सकते हैं, जिससे कि सभी सुंदर साथ को प्रेरणा मिले। एक सुंदर साथ को भी अनुभव होगा। कई बार क्या होता है कि हम सब सुंदर साथ चर्चा तो सुनते हैं, लेकिन चर्चा सुनते भी कहीं ना कहीं माया के प्रभाव से संशय हमारे अंदर बना रहता है कि क्या ऐसा हो सकता है। जितने लोग चर्चा सुनेंगे, मैं ये बात तो दावा के साथ कह सकता हूँ आज तक के अनुभव से, अगर आप सभी मुझे झूठा साबित कर दे तो बहुत ही खुशी की बात होगी, क्योंकि आप सब मुझे झूठा साबित कर रहे हैं, इसका मतलब ये है कि आप राज्य की तरफ बढ़ रहे हैं। लेकिन इतनी बात तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि अगर हज़ार लोग इस चर्चा को सुनेंगे तो हज़ार में से सौ लोग भी सच्चे दिल से प्रयास नहीं करेंगे। अगर करते हैं तो बहुत खुशी की बात होगी। ऐसे विषयों में, ऐसे प्रसंगों में अगर मैं झूठा साबित होता हूँ तो मुझे बहुत खुशी होगी कि सुंदर साथ आगे बढ़ रहा है। तो दूसरे सुंदर साथ को प्रेरणा देने के लिए आप टिप्पणी में लिखिए, आज के आज नहीं लिख, मत लिखना, क्योंकि आज के आज में आप तुरंत के तुरंत चर्चा सुनते हुए आप कमेंट करें ये ज़रूरी नहीं है। चर्चा सुनने के बाद पूरे प्रेम के साथ में इन दोनों प्रकरणों को हम पढ़ें, ये सोचते हुए कि राज्य की रचना कितनी प्यारी है। अगर हो सके तो सागर और श्रृंगार में से कोई एक प्रकरण उठाएं और उसमें से राज्य की श्रृंगार को भी हम देखें कि राज्य का जो सौंदर्य है वो कितना सुंदर है, कितना प्यारा है। तो उसके बाद जब हम ध्यान में बैठेंगे, ध्यान में बैठने के बाद अन्य दिनों की अपेक्षा आज के दिन आपको बहुत ही अधिक, अत्यधिक आनंद का अनुभव होगा, अत्यधिक प्रेम का अनुभव होगा। तो इस बात को दूसरे सुंदर साथ को प्रेरित करने के लिए आपके अंदर ये भावना ना हो कि हाँ हम अप, अपनी अपने अनुभव को प्रदर्शित करें, अपनी आध्यात्मिक उन्नति को प्रदर्शित करें, ये भावना हो। सिर्फ दूसरे सुंदर साथ को प्रेरित करने के लिए, जैसा कि वाणी का कथन है, आप कहियो अपने साथ को जो तुझे खुले वचन, तो सिर्फ दूसरे सुंदर साथ को प्रेरित करने के लिए अपने अनुभव को कमेंट्स के माध्यम से व्यक्त करें। और जो भी सुंदर साथ इस चर्चा को सुन रहे हैं, एक बार उन सब कमेंट्स को ज़रूर देखें कि किस किस सुंदर साथ को कैसा अनुभव हुआ। क्योंकि चर्चा जो भी ज्ञानपीठ के यूट्यूब से डाली जाती है या अन्य दूसरे चैनलों से चर्चा जो डाली जाती है, उसका विषय या उसका जो लक्ष्य केवल व्यू प्राप्त करना या अपने दर्शक बढ़ाना, सब्सक्राइबर बढ़ाना नहीं है। सब्सक्राइबर बढ़ाना या दर्शक बढ़ाना तो सिर्फ इसलिए है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक राज्य की वाणी पहुंच सके। मुख्य लक्ष्य तो है कि सुंदर साथ की जागृति हो। विशेष रूप से स्वामी जी के अंदर ये इच्छा बनी रहती है। एक बात मैं कह दूं आपको, वैसे पता नहीं अच्छा लगेगा कि बुरा लगेगा, लेकिन एक सच्चाई है कि हम लोग जो भी चर्चा करने वाले सुंदर साथ हैं स्वामी जी के अतिरिक्त, हम सब सबको ऐसा लगता है कि रोज़ रोज़ चर्चा करने की क्या आवश्यकता है, प्रतिदिन चर्चा डालने की क्या आवश्यकता है, क्योंकि बारह हज़ार के लग बारह हज़ार से ज़्यादा सुंदर साथ जुड़े हुए हैं ज्ञानपीठ के चैनल में, फिर भी इससे ज़्यादा व्यू, बारह हज़ार व्यू तो किसी भी वीडियो में आसानी से नहीं हो पाता है। आजकल सब फ्री बैठे हैं, फिर भी एक हज़ार से ज़्यादा व्यू एक दिन की चर्चा में नहीं हो पाता है। तो मैंने भी एक बार स्वामी जी से पूछा कि स्वामी जी रोज़ रोज़ चर्चा डालने की क्या ज़रूरत है, कोई सब लोग तो देखते नहीं हैं, एक दिन में छः सात सौ लोग, सात आठ सौ लोग देखते हैं। लेकिन स्वामी जी ने जो उत्तर दिया वो बात मेरे दिल में लगी, क्योंकि हम सब एक ही स्तर से नहीं सोच पाते, हमारे जीव का स्तर अभी बहुत नीचे है, स्वामी जी का जो स्तर है उनसे तो हम कभी तुलना नहीं कर सकते। तो स्वामी जी ने उत्तर दिया कि क्या हुआ कि सब लोग नहीं देखते, कुछ तो सुंदर साथ ऐसे हैं, चाहे वो दस ही हो, जो नियमित रूप से चर्चा देखते हैं और चर्चा में जो सुनते हैं, सीखते हैं, समझते हैं, उसको अमल में लाने का भी प्रयास करते हैं। कुछ सुंदर साथ ऐसे हैं जो अगर एक दिन चर्चा नहीं डलती तो फ़ोन करके पूछते हैं कि आज चर्चा क्यों नहीं डली, आने वाली जो चर्चा है उसकी प्रतीक्षा करते रहते हैं। तो उन सब सुंदर साथ के लिए चर्चा डाली जाती है। तो जो भी सुंदर साथ चर्चा देख रहे हैं यूट्यूब के माध्यम से, वो उन सब सुंदर साथ के अनुभव को देखें, और जो सुंदर साथ प्रतिदिन चर्चा सुनने वाले हैं, कहीं ना कहीं समय निकाल करके सभी सुंदर साथ को प्रेरित करने के लिए ही सही अपने कुछ अनुभव को, ऐसा नहीं कि राज्य का दर्शन हुआ उसको साझा करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन आपने ऐसा क्या किया कि आप अपने अध्यात्म के पथ पर आगे बढ़ पाए, ऐसे अनुभवों को और आपने अन, अपने अंदर जो परिवर्तन किया है उन परिवर्तनों को, आपने अपनी करनी में जो परिवर्तन किया है उन बातों को सभी सुंदर साथ के साथ साझा करें। और सुंदर साथ भी इसको सकारात्मक दृष्टि में लें, ये ना सोचे कि ये फलाना सुंदर साथ अपनी बड़ाई के लिए ऐसा कर रहे हैं, नकारात्मक भाव लाने की आवश्यकता नहीं है। थोड़ी देर के लिए मान लीजिए कि कोई किसी भी भाव से कर रहा है तो हमें तो उसका लाभ लेना चाहिए, हमें उसका सकारात्मक पक्ष लेना चाहिए। तो यही सब बात कहते हुए मैं अपने शब्दों को यहीं विराम देता हूँ। सुंदर साथ मेरी बात को अन्यथा ना लें, और मैं फिर एक बार फिर से प्रार्थना करता हूँ कि जैसा मैंने आप सबसे प्रार्थना की है उन प्रकरणों को पढ़ें और पढ़ने के बाद ध्यान में उन दोनों प्रकरणों को, दोनों में से कोई भी प्रकरण को ध्यान में भी चिंतन करने का प्रयास करें कि राज जी हमसे कैसे बात करते हैं। तो मैं आशा करता हूं कि आप सब अच्छा अनुभव करेंगे, आप सभी अपने आप में अध्यात्म की दिशा में अपने आप को उन्नत होते हुए आगे बढ़ते हुए अनुभव करेंगे। इसी शुभकामना के साथ अपने वाणी को विराम देता हूँ। प्रणाम जी। बोले श्री प्राणनाथ प्यारे की जय।